तो हेलो गाइज, आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं वीप वर्सेस cry. Weep का मतलब रोना होता है, cry का मतलब भी रोना होता है। तो अब आप बोलिएगा कि weep का use कहाँ करें और cry का use कहाँ करें, क्योंकि दोनों का मतलब तो रोना ही होता है। तो weep का use हम तब करेंगे जब हम बिना आवाज़ किए रोते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपका बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड छोड़ के चला जाता है, तो क्या आप ज़ोर ज़ोर से रोते हैं कि हाय मेरा गर्लफ्रेंड भाग गई या फिर मेरा गर्लफ्रेंड छोड़ गई या फिर आपका बॉयफ्रेंड भाग जाता है तो आप बोलते हैं, ज़ोर ज़ोर से रोते हैं कि मेरा बॉयफ्रेंड भाग गया? नहीं ना, आप मन में ही रोते हैं कि मेरा बॉयफ्रेंड भाग गया, तो उसी में उस जगह हम weep का use करेंगे। वहीं cry का use हम तब करेंगे जब हम ज़ोर ज़ोर से रोएंगे। जैसे कोई बच्चा रोता है तो वो ज़ोर ज़ोर से रोता है, धीरे तो रोता नहीं है, या फिर अपने मन में तो रोता नहीं है, तो ज़ोर ज़ोर से रोता है, तो इसलिए हम cry का use करेंगे। तो जैसे वह रो रही है तो she is weeping. Weeping का use इसलिए किए क्योंकि वो मन में ही रो रही है। सेकेंड है बच्चा रो रहा है, तो अभी हम आपको बताएं कि बच्चा जो रोता है वो धीरे तो रोता नहीं, मन में तो रोता नहीं, वो तो ज़ोर ज़ोर से रोता है, इसलिए हम cry का use करेंगे तो baby is crying. Last sentence है आपके लिए कि वह बच्चे की तरह रो रही है। इसका ट्रांसलेशन क्या होगा आपको कमेंट करना है। Thanks for watching.